Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे planetary alignment के बारे में और जानेंगे ये होता क्या है और चर्चा में क्यों है। नासा के वैज्ञानिक बिल कुक के अनुसार कि 28 मार्च 2023 को बृहस्पति, बुध, शुक्र और Uranus और मंगल ग्रह रात के आसमान में एक साथ दिखाई देंगे, यानी कि इनको एक साथ हम देख सकेंगे। अब यहाँ पर हम बात करेंगे कि planetary alignment क्या होता है। जब कुछ ग्रह एक सीधी लाइन में नजर आते हैं तो इसे planetary alignment कहते हैं। ये कोई अनोखी खगोलीय घटना नहीं, बल्कि एक तरह का ऑप्टिकल इल्यूजन होता है। सारे ग्रह सूर्य के चारों तरफ घूमते हैं। जब कुछ ग्रह थोड़े वक्त के लिए सूरज की एक तरफ इकट्ठा हो जाते हैं तो ऐसा लगता है कि ग्रह एक दूसरे के आसपास हैं। कुछ लोग इसे ग्रहों की परेड भी कहते हैं। अब यहाँ पर सवाल ये है कि planetary alignment कैसे होता है, यानी कि इसके होने का कारण क्या है। हमारे सौर मंडल में कुल आठ ग्रह हैं, ये सभी सूरज का चक्कर लगाते हैं। हालांकि सूरज का चक्कर लगाने में इन ग्रहों की स्पीड, रास्ता और लगने वाला समय सब अलग-अलग होता है। सौरमंडल के आठ ग्रह सूरज के चारों ओर पूरी तरह एक ही समतल सतह में चक्कर नहीं लगाते हैं। अगर सूरज को ग्रहों के बीच में रखी गेंद मानकर यह समझें कि एक वर्टिकल और एक हॉरिजॉन्टल लाइन इसे काट रही है, ऐसे में वर्टिकल लाइन को हम वह समतल सतह मान सकते हैं जिसमें ज्यादातर ग्रहों की ऑर्बिट है, यानी इसी सतह में ज्यादातर ग्रह सूरज का चक्कर लगा रहे हैं। सभी ग्रह पूरी तरह समतल सतह में नहीं घूम रहे। समय, स्पीड और रास्ता अलग-अलग होने से अपनी कक्षाओं में घूमते हुए भी ये अलग-अलग वक्त में अलग कॉम्बिनेशन बनाते रहते हैं। जैसे कभी मंगल शुक्र एक सीधे में दिखेंगे, कभी पांच ग्रह। ऐसा ही एक अलाइनमेंट 28 मार्च को बनने जा रहा है, जिसमें पृथ्वी से पश्चिमी दिशा में दिखने पर एक लाइन में पांच ग्रह दिखाई देंगे। ये जो प्लेनेट है आसमान में किस तरफ दिखेंगे और कौन सा ग्रह सबसे साफ नजर आएगा, तो ये पांचों ग्रह तो ये पांचों ग्रह होराइजन से आसमान के बीच तक फैले दिखेंगे। सूरज ढलने के बाद बुध और बृहस्पति ग्रह करीब आधे घंटे बाद होराइजन लाइन में डूब जाएंगे। अगर आसमान साफ है तो इन पांचों planets को धरती पर कहीं से भी देखा जा सकता है। इन पांचों ग्रहों में शुक्र सबसे चमकीला नजर आने की उम्मीद है। बुध और बृहस्पति को होराइजन के पास देखा जा सकता है। Uranus को स्पॉट करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। मंगल और चंद्रमा एक दूसरे के काफी करीब नजर आएंगे। एक रिपोर्ट के अनुसार इस अलाइनमेंट के दौरान कुछ ग्रह दूसरों के मुकाबले में ज्यादा क्लियर दिखाई देंगे। शुक्र और बृहस्पति दोनों की चमक ज्यादा है।
इसलिए उन्हें आसानी से देखा जा सकता है। बृहस्पति, शुक्र और मंगल की चमक तेज होती है, इसलिए इन्हें आसानी से देखा जा सकता है। शुक्र आसमान में सबसे ज्यादा चमकीला रहेगा और लाल चमक के साथ मंगल चांद के पास दिखेगा। बुध और Uranus को ढूंढना मुश्किल हो सकता है क्योंकि वो धुंधले होंगे, ऐसे में दूरबीन की आवश्यकता होगी। अगर हम बात करें कि ऐसा खगोलीय संयोग पहले कभी हुआ है या नहीं, तो इस तरह की आखिरी घटना जून 2022 में हुई थी, जब बुध, शुक्र, मंगल, बृहस्पति और Uranus एक साथ आसमान में दिखाई दिए थे। अगर फ्यूचर की भी बात करें तो हम देख सकते हैं इस पिक्चर के माध्यम से कि 11 अप्रैल को भी ऐसा संयोग होगा जब बुध, अरुण, शुक्र, मंगल साथ दिखेंगे। उसी तरह से 24 अप्रैल को भी बुध, अरुण, शुक्र, मंगल साथ दिखेंगे। आगे की अगर बात करें तो 29 मई को भी ऐसा संयोग होगा जब अरुण, बुध और बृहस्पति, शनि साथ दिखेंगे और 17 जून को बुध, अरुण, बृहस्पति, वरुण और शनि साथ में दिखाई देंगे। और 9 मई 2161 को सभी 8 planets एक साथ नजर आएंगे। तो ऐसी घटनाएं होती रहती हैं। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.